स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। एंड रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से फाइनली असिस्टेंट लोको पायलट की Vacancy जारी की जा चुकी है 2024 के लिए। और ये एक ऐसी Vacancy जिसका सभी कैंडिडेट्स, वो चाहे डिप्लोमा कैंडिडेट्स हों चाहे ITI कैंडिडेट्स हों, बेसब्री से इंतजार करते हैं। सबकी फेवरेट जॉब होती है हमें एएलपी बनना है। लेकिन ये नोटिफिकेशन इतने गुपचुप तरीके से आया कि पता भी नहीं चला कहाँ नोटिफिकेशन आया, सडन नोटिफिकेशन आया। और आप देख रहे हैं कि इसमें लिख रहा है 20 जनवरी 2024 से आप सभी के फॉर्म भी भरे जाएंगे। कई सारे बदलाव किए गए रिक्रूटमेंट प्रोसेस में। एंड नोटिफिकेशन आने के बाद खुशखबरी से ज़्यादा कह सकते हैं यहाँ पे एक सैड न्यूज़ ये फील हो रही, क्योंकि छः साल के लंबे इंतज़ार के बाद अगर भर्ती आती है तो सभी कैंडिडेट्स की एक उम्मीद होती है कि एटलीस्ट पिछली बार से ज़्यादा Vacancy आएगी या अच्छी खासी Vacancy आएगी। लेकिन यहाँ Vacancy अगर जारी की गई तो कितनी जारी की गई, 5696, जो कि कहीं ना कहीं ऊँट में ऊँट के मुंह में जीरा वाली कहावत साबित होती है। छः साल बाद Vacancy आती है, इतने लंबे समय से कैंडिडेट्स इंतज़ार कर रहे हैं और यहाँ पे Vacancy आती है 5696, जहाँ कैंडिडेट्स की उम्मीद थी कि कम से कम Vacancy अगर आएगी तो 15 से 20 हज़ार की रेंज में Vacancy एटलीस्ट आनी चाहिए। और एक्चुअल में जो एक डेटा था आरटीआई की एक रिपोर्ट में जो खुलासा हुआ था जुलाई 2023 के मंथ में, अगर वहाँ हम बात करें तो 14,000 से ज़्यादा एएलपी की Post रेलवे में खाली थी। कई सारी नई ट्रेनें चल रही हैं तो ऑब्वियस सी बात है बहुत से कर्मचारी रिटायर भी होते हैं। तो अगर जुलाई 2023 का ये डेटा था तो एटलीस्ट ये उम्मीद तो नहीं की जा सकती थी, कम से कम 15,000 Vacancy तो आनी थी या 10,000 के ऊपर तो वैकेंसीज यहाँ पे आनी ही चाहिए थी। उसके पीछे क्या रीज़न है वो भी हम बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर सबसे ज़्यादा लॉस किसी का हो रहा है तो ITI कैंडिडेट्स का हो रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा डिजर्विंग माने जाता है। टेक्नीशियन है, एएलपी के लिए सबसे ज़्यादा वेट करता है अगर कोई तो ITI कैंडिडेट्स करते हैं, क्योंकि इनके लिए कुछ ही ऐसी जॉब्स हैं जहां पे ये एलिजिबल हो पाते हैं। बाकी कैंडिडेट्स जो बीटेक या डिप्लोमा के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए और भी ज़्यादा स्कोप रहते हैं वहाँ पे। तो आप लोग भी एक बार कमेंट करके बताइएगा क्या Vacancy से आप खुश हैं या नहीं। उम्मीद करते हैं कमेंट सेक्शन को देख के या कैंडिडेट्स के मैसेज को देख के यही लगता है कि नहीं, कैंडिडेट्स इससे बिल्कुल खुश नहीं हैं। तो Vacancy का फिलहाल हम लोग वेट करेंगे। ये एक न्यूज़पेपर की कटिंग एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ की 20 जनवरी से पहले 19 या 20 को ही आपका फुल नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, तो उसका भी हम लोग वेट करते हैं। एंड साथ में रेलवे की तरफ से कोशिश हम लोगों की ये होनी चाहिए कि एक बार हम लोग भी आवाज़ उठाएं कि ये Vacancy का काउंट बढ़ना चाहिए। जैसा एक बार हुआ भी था 2018 में भी Vacancy काउंट एक बार बढ़ाया गया था। तो फॉर्म आप लोग सभी लोग ज़रूर भरिएगा। बीच में ऐसा भी हो सकता है कि नंबर ऑफ Post को घटाया बढ़ाया जाए, ये आरआरबी के पास ऑथराइजेशन होता है। तो जनरली Post घटाई नहीं जाती, बढ़ाई यहाँ पे जा सकती है। अगर रिक्रूटमेंट प्रोसेस में थोड़ा सा डिले होता है तो कई बार वैकेंसीज़ को ऐड ऑन किया जाता है उसमें। तो अब बात कर लेते हैं Vacancy की, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे वेट कर रहे हैं। तो छप्पन सौ छियानवे, पाँच हज़ार छः सौ छियानवे Post की Vacancy है। एंड एज लिमिट में भी आप देखेंगे तो यहाँ पे बदलाव हुआ है। जो 2018 का नोटिफिकेशन था वहाँ पे जो एज लिमिट रखी गई थी वो 18 साल से लेके 28 साल तक रखी गई थी। ये एक चीज़ अच्छा हुआ, चलिए छः साल बाद Vacancy आई तो एटलीस्ट दो साल का यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको छूट मिल रहा है। 18 साल से लेके 30 साल तक के कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे।
Post है असिस्टेंट लोको पायलट की, लेवल टू की जॉब है, उन्नीस हज़ार नौ सौ Post पे यहाँ Vacancy निकाल, सॉरी उन्नीस हज़ार नौ सौ आपका यहाँ पे इनिशियल पे होने वाला है। इसमें आपका H R A, D A, other allowances सब कुछ मिला के आपकी जो सैलरी होगी अप्रॉक्स फोर्टी थाउजेंड के अबव बनेगी इन हैंड। ए वन कैटेगरी का यहाँ मेडिकल स्टैंडर्ड काफ़ी हाई रखा जाता है, तो ए वन कैटेगरी का आपका मेडिकल यहाँ पे फिटनेस होना चाहिए। एज लिमिट एंड सारे जो चीज़ें कैलकुलेट होंगी आपकी वो एक जुलाई 2024 के हिसाब से कैलकुलेट होंगी, तब आपको अट्ठारह से तीस साल का होना होगा। ए वन में फिजिकल फिटनेस आपका सभी रेस्पेक्ट्स में अच्छा होना चाहिए, जनरल फिटनेस एंड विजन का स्पेशली यहाँ पे रखा जाता है, डिस्टेंट विजन, नियर विजन और जो भी आपका कलर विजन, बाइनोकुलर विजन, ये सारी चीज़ें आपकी परफेक्ट होनी चाहिए, तभी आप यहाँ पे मेडिकली फिट माने जाएंगे। और क्या बदलाव हुआ है यहाँ पे, एक और बदलाव हुआ है जिसमें आप कह सकते हैं कहीं ना कहीं इसमें अगर सबसे ज़्यादा किसी को लॉस होगा तो ITI कैंडिडेट्स को होगा। एंड ये चैनल भी स्पेशली ITI कैंडिडेट्स के लिए है, तो हम आप लोगों का यहाँ पे दर्द भी समझ सकते हैं जो कैंडिडेट्स इतने दिनों से तैयारी करते हैं। एक तो नंबर ऑफ वैकेंसीज़ कम आई हैं, ऊपर से यहाँ पे जो चेंजेज हुए थे, जो कि हमने एक महीने पहले भी वीडियो बना दिया था, एक नोटिस आया था कि यहाँ पे डिग्री जो कैंडिडेट्स हैं, डिग्री कैंडिडेट्स हैं इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में जिन्होंने किया है, वो भी यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। डिप्लोमा तो एलिजिबल होते थे, डिप्लोमा एंड डिग्री दोनों यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे ITI के साथ साथ। साथ में जो टेंथ प्लस अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं, ठीक है, कोर्स कंप्लीटेड एक्ट अप्रेंटिसशिप जो रेलवे से किए हुए हैं, वो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। तो यानी डिग्री और डिप्लोमा साथ में अप्रेंटिसशिप और उसके साथ ITI की ये सभी ट्रेड। एनसीवीटी, एससीवीटी कौन कौन से ट्रेड हैं देख लीजिए, fitter, electrician, instrument mechanic, millwright maintenance mechanic, ठीक है, mechanic radio and TV, electronic mechanic, MMB, wireman, tractor mechanic, armature and coil welder, mechanic diesel जो कि एक साल का ट्रेड है ये ऐड हुआ है, heat engine, turner, machinist, RAC and इसके अलावा आपका कोर्स कंप्लीटेड जो एक्ट अप्रेंटिसशिप वाले कैंडिडेट्स हैं वो भी यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। तो ये है टोटल ओवरऑल Vacancy, जहाँ पे डिग्री डिप्लोमा अगर ITI के कैंडिडेट्स अच्छी मेहनत नहीं करते हैं तो डिग्री डिप्लोमा वाले काफ़ी ज़्यादा सीट यहाँ पे ले जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ऐसा कोई रिजर्वेशन नहीं है कि 50% सीट ITI को दे दी जाए, 50% सीट जो है यहाँ पे डिग्री डिप्लोमा को दे दी जाए। दूसरी चीज़, जब भी Vacancy आज तक आई है तो यहाँ पे ALP के साथ साथ टेक्नीशियन की Vacancy भी जारी होती थी। तो यहाँ पे टेक्नीशियन में भी जिस तरह से ALP में अगर किया गया पाँच हज़ार छः सौ छियानवे Post का, तो टेक्नीशियन में भी उम्मीद यही की जा रही है कहीं ऐसा ना हो टेक्नीशियन की भी Vacancy को कम ही जारी किया जाए। इसको देख के लग रहा है जैसे एक तरह का चुनावी स्टंट हो, तो इस पर भी थोड़ा सा आप लोगों को आवाज़ उठानी होगी कि नंबर ऑफ Vacancy बढ़नी चाहिए। एंड साथ में बीस तारीख का हम लोग वेट करते हैं कि उस साथ उसके साथ जो है टेक्नीशियन का नोटिफिकेशन आता है या उसे सेपरेट तरीके से जारी किया जाएगा। तो जिस तरह से कुछ बदलाव हुए हैं सिलेबस में, वैसे बदलाव तो नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर सिलेबस में कोई बदलाव होता है, डिटेल नोटिफिकेशन ऐसा आता है, तो उस पर भी हम आप सबके लिए अपडेट लेके जरूर आएंगे। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा एंड साथ में टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइएगा ऐसी सभी अपडेट व इन्फॉर्मेशन के लिए।
और Vacancy जो भी आई है फिलहाल के लिए आप सभी लोग फॉर्म भरिएगा, अच्छी तैयारी कीजिएगा। एंड हम लोग उम्मीद यही करेंगे गवर्नमेंट को थोड़ा सा इसमें इंटरफेयर करें मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, एंड कोशिश की जाए कि Vacancy की काउंट को एटलीस्ट तो दस हज़ार तक तो ज़रूर पहुँचाया जाए, क्योंकि जितनी Post खाली है उतनी भर्ती तो कम से कम होनी चाहिए। ठीक है, कुछ कैंडिडेट्स हो सकता है प्रमोशन होके आए होंगे या डिपार्टमेंटल कुछ कैंडिडेट्स आपने लिए होंगे, बट उसके अलावा भी Vacancy देखा जाए तो छः साल के हिसाब से Vacancy बहुत कम आई है। जिस तरह से कंटिन्यूस रेलवे में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, नई नई ट्रेनें चल रही हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं, उस हिसाब से Vacancy बढ़नी चाहिए। अब यहाँ अगर फ़ीस की बात करें तो फ़ीस आपकी पाँच सौ रुपये रहेगी जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस की, एंड बाकी कैंडिडेट जो रहेंगे उनकी ढाई सौ रुपये फ़ीस रहेगी। कुछ रिफंडेबल अमाउंट भी होगा एग्जामिनेशन फ़ीस का, जो कि डिटेल नोटिफिकेशन में आपको दे दिया जाएगा, इस बार वो क्या रखा जाएगा। तो ये सभी जोन का मिला के Vacancy यहाँ पे निकाला गया, आप देख सकते हैं टोटल इक्कीस यहाँ पे जोन है, इन सब की Vacancy एक साथ यहाँ पे निकाली जाएगी। एंड फॉर्म आप लोग यहाँ पे किसी एक Post के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ एक एप्लीकेशन आप लोग फिलअप कर पाएंगे। तो यही यहाँ पे पूरी डिटेल। बाकी सिलेबस के ऊपर हमने पहले भी वीडियो पूरा बनाया हुआ, उसे आप लोग देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे एलपी कैसे बने। एंड जल्दी आपको मेडिकल स्टैंडर्ड जो इसका होता है इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो हम आप सबके लिए लेकर आएंगे। बाकी होपफुली उम्मीद यही करेंगे कि जल्दी ही टेक्नीशियन की Vacancy आए एंड ग्रुप डी के जो कैंडिडेट्स वेट कर रहे हैं इतने दिनों से, ग्रुप डी की भी Vacancy आए, क्योंकि यहाँ पे भी क्या हो रहा है, टेक्नीशियन हो गया, ग्रुप डी हो गया, एलपी, कई जगह पे वेटिंग ही क्लियर की थी जा रही, लेकिन दो हज़ार तेईस तक लगभग जो वेटिंग थी उसको क्लियर किया जा चुका था ज्वाइनिंग करवा के सभी कैंडिडेट्स का। उसके बाद का वो डेटा था जो चौदह हज़ार प्लस Vacancy आप सबके लिए ALP की एटलीस्ट खाली थी। रेलवे में बहुत ज़्यादा पद खाली हैं, दो लाख से ऊपर पद खाली हैं, उसमें से ALP के टेक्नीशियन के कितने सारे पद खाली हैं, लेकिन Vacancy के नाम पे यहाँ पे पाँच हज़ार छः सौ छियानवे Post देखने को मिल रही है। तो फिलहाल के लिए यही है अभी अपडेट। एंड ये अपडेट एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ की है तो ये ऑथेंटिक अपडेट ही आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि ऐसे कोई चीज़ नहीं छप जाती है। हाँ, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का हम लोग वेट करेंगे बीस तारीख का, एंड जैसे वो आ जाता है फॉर्म भरने का वीडियो भी आपको चैनल पे अवेलेबल हो जाएगा, तो आप लोग जुड़े रहिए चैनल से। एंड जल्द ही आपको तैयारी की क्लासेस भी चैनल पे मिलेंगी। साथ में जो टेक्निकल की तैयारी है उसे आप लोग प्लेलिस्ट देख के कर भी सकते हैं चैनल पे, जिनकी जिनकी अवेलेबल है। एंड जल्दी हम आपको एप्लीकेशन पे जो है mock test and previous year के पेपर भी उपलब्ध करवा देंगे, तो आप लोग प्ले स्टोर से Tech Study ITI का एप्लीकेशन भी जरूर इंस्टॉल कर लीजिएगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.